Cineink.com.
Cine Ink podcast Hindi और उर्दू के प्रोग्रामों का मशहूर मंच।
नमस्कार, मेरा नाम Achala Sharma है। सुनिए cineink पॉडकास्ट की पेशकश Britain में Hindi Kahani. Britain में बसने वाले इमिग्रेंट समुदायों में एक बड़ी संख्या भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश और Pakistan से आए लोगों की है। तीस लाख से ज़्यादा देसी मूल के ये लोग Britain में नया इतिहास रच रहे हैं। सत्ता में मज़बूत साझेदार हैं और अपना साहित्य अपनी भाषाओं में कलमबंद कर रहे हैं। पंजाबी, गुजराती, तमिल, बंगला और दूसरी दक्षिण एशियाई जबानों में खूब लिखा जा रहा है। लेकिन Hindi उर्दू के बोलने वालों की जमात इन सब में सबसे बड़ी है और मुखर भी। Britain में Hindi के ऐसे कई कथाकार हैं जो भारत में छपने वाली साहित्यिक पत्रिकाओं में प्रकाशित होते हैं, चर्चित होते हैं और सम्मान पाते हैं। उनके कई कई कहानी संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं। इनकी कहानियों में कहीं Britain का सामाजिक चेहरा दिखाई देता है तो कहीं Britain के प्रवासी जीवन की झलक मिलती है। कहीं स्वदेश की यादों में नए देश में बसने के संघर्ष और उनके खट्टे मीठे अनुभव घुल मिल गए हैं। इस सीरीज़ में हम Britain में रहने वाले कुछ जाने माने Hindi कहानीकारों की कहानियाँ पेश करेंगे। इनमें ज़्यादातर कहानियाँ लेखकों की अपनी आवाज़ में हैं। तो श्रृंखला में सबसे पहले मैं अपनी ही एक कहानी पेश करती हूँ। मैं हूँ Achala Sharma. मेरा छोटा सा परिचय ये है कि मेरा जन्म पंजाब में हुआ, लेकिन पली बढ़ी दिल्ली में। दिल्ली विश्वविद्यालय से Hindi में एमए किया और Ph.D की उपाधि पाई। कहानियाँ मैं London आने से पहले भी लिखती थी, लेकिन रोजी रोटी का ज़रिया radio रहा। भारत में All India Radio से अपने करियर की शुरुआत के बाद London में लंबे समय तक बीबीसी की Hindi सेवा में कार्यरत रही और अपने कार्यकाल के अंतिम बारह वर्षों में BBC Hindi सेवा की अध्यक्ष भी रही। आज जो कहानी मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ, उसका शीर्षक है Meherchand Ki Dua. ये कहानी मैंने Britain के 2010 के जनरल इलेक्शन से पहले लिखी थी। तो पेश है मेरी कहानी Meherchand Ki Dua.
Labour and the Conservatives step up their attacks as polls suggest support for the Liberal Democrats continues to surge.
बस अब तेरी किस्मत बदलने वाली है मेहरचंद, नवीन भाई ने अखबार से नज़र उठाकर उसकी तरफ़ देखकर कहा। सो भी उस वक्त जब उसके हाथ की कैंची में हरी भाई के बाल थे। चाहे कुछ हो, नवीन भाई के इस छोटे से हेयर एंड डीवीडी सैलून में एक अखबार ज़रूर रहता है, पर मेहर आलम के लिए बेकार है क्योंकि नवीन भाई सिर्फ़ गुजरात समाचार पढ़ते हैं।
उसे जब कभी हलाल गोश्त की दुकान पर उर्दू का जंग देखने को मिल जाता है, वो भी एक नज़र Pakistan की सुर्खियों पे डाल ही लेता है। कैसे नवीन भाई? उसने हाथ रोककर पूछा। रोकना ही अच्छा है, वरना हरी भाई के बाल एक सेंटीमीटर भी इधर से उधर हो गए तो धमकी देंगे कि अब तुमसे नहीं कटवाऊंगा। और अगर धमकी सच कर दिखाई तो सात पाउंड के ऊपर जो एक दो पाउंड की टिप वो हमेशा नवीन भाई की आंख बचाकर उसकी जेब में डाल देते हैं, वो बंद हो जाएगी। हालांकि वो जानता है कि नवीन भाई देख भी लें तो बुरा नहीं मानेंगे, क्योंकि ये नौकरी उन्हीं की बदौलत है और वो मेहर आलम से बड़ी मोहब्बत करते हैं। मेहरचंद नाम भी उन्हीं का दिया हुआ है। बात यह है कि मेरे सलून में आने वाले ज़्यादातर क्लाइंट गुजराती हैं, वो भी ऐसे हिंदू जो मांस मच्छी तक नहीं खाते। अवे तारो नाम मेहरचंद, नवीन भाई ने गुजराती में कहा, जिसका मतलब था कि अब तुम्हारा नाम होगा मेहरचंद, मंजूर हो तो बोलो। मेहर आलम को पहले तो बात जंची नहीं। विलायत में अगर कोई ये कहता कि अंग्रेजी नाम रख लो तो भी बात समझ में आती, पर हिंदू नाम? मुल्क में किसी को खबर लग गई तो थूकेंगे उसके नाम पर। मगर फिर सोचा, नाम बदलने से उसका दीन ईमान थोड़े ही चला जाएगा, रोजी रोटी का मामला है, कबूल है। पहले मेहर आलम पांच वक्त की नमाज बिना नागा पढ़ता था। अब चूंकि सारा दिन नवीन भाई की दुकान पर बीत जाता है और रात में कभी-कभी टैक्सी भी चलाता है, इसलिए उसने रूटीन बदल ली है। सुबह फजर की नमाज पढ़कर निकलता है और रात को जाकर क़ज़ा पढ़ लेता है। एक ही साथ ज़ोहर, अस्र, मगरिब और इशा की नमाजें पढ़ता है। बाकी अल्लाह मियाँ जाने। नवीन भाई भले आदमी हैं। जुम्मे की नमाज के दिन उसे छुट्टी दे देते हैं। उस वक्त कोई रेगुलर क्लाइंट मेहरचंद को पूछता हुआ आ जाए तो नवीन भाई कोई बहाना बना देते हैं। वैसे तो उनकी दुकान पर दो बंदे और काम करते हैं, रमेश और विनोद, पर नवीन भाई ज्यादा भरोसा मेहर आलम पर ही करते हैं। कई बार बैंक में कैश जमा करने के लिए उसे भेजते हैं। नवीन भाई कह रहे हैं तो जरूर उसकी किस्मत बदलने वाली है। लो हरी भाई, कट गए बाल। उसने हरी के सिर के पीछे आईना रखा ताकि वो अपने सिर के पीछे का हिस्सा भी सामने वाले आईने में देख सकें। वैसा स्टाइल नहीं बना जैसा कहा था, हरी भाई ने शिकायती लहजे में कहा। अब वो तो मशीन से ही बन सकता है और मशीन आप इस्तेमाल करने नहीं देंगे, मेहर आलम ने अपनी सफाई में कहा।
कहना चाहता था कि बाल कितने रह गए हैं जिनसे स्टाइल बने। तो भाई जरा मालिश ही कर दे आज। मेहर आलम का मन हुआ कोई बहाना बना दे। उसे नवीन भाई के जवाब का इंतज़ार था। ज़रूर कोई ख़ास बात बताने वाले थे और शायद इसलिए रुक गए कि हरी चला जाए तो बताएँ। पर हरी भाई के साथ कोई बहाना नहीं किया जा सकता। कोई और क्लाइंट बैठा होता तो कह देता कि इस वक्त रमेश और विनोद भी नहीं हैं। कौन सा तेल लगाऊँ? उसने पूछा। ऑलिव ऑयल लगा दे। बादाम का लगवाया करो, हल्का होता है, जल्दी रचता है बालों में। चल, बादाम का ही लगा दे, मालिश अच्छे से करना। हरी भाई के जितने बाल बचे हैं, उनमें ज़्यादातर पीछे ही रह गए हैं। फिर भी दो हफ़्ते में एक बार बाल कटवाने ज़रूर आते हैं। हरी के सिर की मालिश करते हुए मेहर आलम बीच बीच में नज़र उठाकर नवीन भाई को देख लेता कि शायद कोई इशारा ही कर दें। पर वो तो अखबार में ऐसे आँख गड़ाए बैठे थे जैसे भूल ही गए हों कि उन्होंने मेहर आलम की किस्मत बदलने वाली कोई बात कही थी। उसे डर था कि कहीं हरी भाई के जाते ही कोई और ना आ जाए। उसने दुकान से बाहर नज़र दौड़ाई। आज शनिवार है, इसलिए सड़क पर भीड़ ज़्यादा ही है। आसपास के इलाकों के लोग फल सब्ज़ी खरीदने यहीं आते हैं। एक से एक बड़ी फल सब्ज़ी की तीन दुकानें साथ साथ खुल गई हैं और हर दुकान में भीड़ लगी रहती है। फल सब्ज़ी बेचने में ज़्यादा मुनाफा लगता है नवीन भाई, उसने एक दिन कहा था। देख मेहरचंद, नवीन भाई ने कहा था, मुनाफा तो उसी काम में है जो काम आता हो। बात पते की कही थी नवीन भाई ने। शुरू शुरू में हलाल गोश्त वाले शकील ने उसे काम पर रखवा दिया था, लेकिन कसाई बनना उसके बस की बात नहीं थी। वो तो पेशे से नाई था। लाहौर में उसकी भी अपनी दुकान थी, मगर उसमें एक और भाई साझेदार था। साझेदारी भला कब तक चलती? आपसी झगड़े में सब खत्म हो गया। दूर के चचेरे भाई मुश्ताक ने सलाह दी कि london आ जाओ एक बार, बाकी सब अपने आप ठीक हो जाएगा। पर london जाए कैसे? ले दे के दुकान बिकने के बाद उसके हिस्से में ढाई तीन लाख आया था। मुश्ताक ने एक एजेंट का नाम बताया जो वीज़ा लगवा सकता है। एजेंट ने कहा कि वीज़ा लगवाने में काफ़ी खर्चा होगा, जेब में डेढ़ दो लाख हों तो छः महीने का टूरिस्ट वीज़ा लगवा सकता हूँ। सिर्फ़ छः महीने? और उसके बाद क्या होगा? उसके बाद गायब हो जाना, जैसे और बहुत से लोग हो जाते हैं, एजेंट ने समझाया। दो लाख के आसपास खर्च करके वीज़ा मिला। जो थोड़ा बहुत बचा वो टिकट और दो चार जोड़ी कपड़े खरीदने में चला गया। आते वक्त बीवी के हाथ में बचा खुचा दस हज़ार देकर आया कि एक आध महीना किसी तरह चला लेना, नौकरी मिल गई तो सब ठीक हो जाएगा। पर नौकरी का इंतज़ार कर रही थी मेरे आलम का। एक एक पाउंड कमाने के लिए कितनी जद्दोजहद करनी पड़ी है, ये वही जानता है।
बस काफ़ी है भाई। हरी भाई ने उठने से पहले दो पाउंड के दो सिक्के उसकी जेब में डाल दिए और नवीन भाई को बाल कटाई के पैसे देने के लिए काउंटर पर जा खड़े हुए। बहुत महँगा कर दिया है भाई नवीन। जब बाल ज़्यादा थे तो पाँच पाउंड में कटते थे। अब कम रह गए हैं तो तू सात पाउंड लेने लगा। क्या करूँ, रिसेशन का ज़माना है हरी भाई, क्या करूँ मैं भी। महँगाई इतनी बढ़ गई है कि पूरा नहीं पड़ता। आज भी सबसे सस्ते बाल कटते हैं मेरे यहाँ। कहीं और जाओगे तो पंद्रह बीस से कम में हाथ भी नहीं लगाएगा। नवीन भाई ने हरी के दिए दस पाउंड के नोट में से तीन लौटाते हुए कहा, देखो इलेक्शन के बाद शायद कुछ बेहतर हो। कुछ नहीं होने वाला हरी भाई, सारी पार्टियों को पता है कि चाहे कोई आ जाए, तंगी तो रहेगी। कहने को महारानी का राज है इस मुल्क में और हालत भिखारियों जैसी हो गई है। हरी भाई को दुकान से निकालना कोई आसान काम नहीं होता। ऐसा लगता है कि सिर्फ़ बाल कटवाने नहीं, दुनिया भर का लेखा जोखा करने आते हैं। सात पाउंड और टिप दोनों पूरी तरह वसूल करके ही जाते हैं। Hindi में बोलते बोलते थक गए तो गुजराती में शुरू हो गए और गुजराती मेहर आलम को आज तक समझ नहीं आई। नवीन भाई के साथ काम करते करते उसने आवजो, केमछू और सुखबर तो सीख लिया, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं। क्या करे, जबान ही साथ नहीं देती। आवजो, ये हरी भाई के रुखसत होने की घंटी है। मेहर आलम ने दिल ही दिल में अल्लाह मियाँ का शुक्र अदा किया। तो क्या कह रहे थे आप? वो किस्मत बदलने वाली बात उसने नवीन भाई के पास जाकर पूछा। क्या कह रहा था? नवीन भाई इसी तरह भूली हुई बात याद करते हैं। आ हाँ, इस इलेक्शन में लिबरल डेमोक्रेट कह रहे हैं कि अगर वो जीत गए तो जितने भी इलीगल लोग यहाँ दस साल से बसे हैं उन सबको माफ़ी मिल जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ नवीन भाई? मतलब यह है कि तुम जैसे लोग लीगल हो जाएँगे। शुरू में दो साल का वर्क परमिट मिलेगा और उसके बाद परमानेंट वीज़ा। फिर तू जब चाहे Pakistan आ जा सकता है। आगे चलकर यहाँ का Passport भी मिल जाएगा। और हाँ, ये भी कहते हैं कि हर एक आदमी अपना एक एक रिश्तेदार भी यहाँ बुला सकता है। मेहर आलम का दिल खुशी के मारे ऐसे धड़कने लगा जैसे जिम में एक घंटा कसरत करने के बाद धड़कता है। सच नवीन भाई? हाँ भाई, कहते तो यही हैं और डंके की चोट पर कह रहे हैं। बस तू अब अंग्रेजी सीख ले। कितनी बार कहा है तुझसे कि अंग्रेजी थोड़ी बहुत आनी ही चाहिए। मेहर आलम ने कुछ साल पहले अंग्रेजी सीखने की कोशिश तो की थी, लेकिन बीच में ही छोड़ दी। ठीक कहते हैं नवीन भाई, अंग्रेजी सीख ही लेनी चाहिए। बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। अगले हफ्ते ही दाखिला ले लेगा। नैन भी कई बार कह चुकी है। पर जीत तो जाएँगे नवीन भाई। भाई लगता है इस बार इलेक्शन में जीतेंगे तो टोरी ही। तो पर टोरी जीते चाहे लेबर जीते, कोई भी बिना लिबरल डेमोक्रेट पार्टी के सरकार नहीं बना सकता इस बार। और एक बार लिबरल डेमोक्रेट पार्टी सरकार में आ गई तो अपनी बात मनवा ही लेगी। बस तू दुआ कर मेहरचंद। इंशाल्लाह रोज दुआ करूँगा नवीन भाई, और जिस दिन सरकार में आ जाएँगे शुक्राने की नमाज भी पढ़ूँगा। मेहर आलम को बात पूरी तरह समझ नहीं आई कि अगर लिबरल डेमोक्रेट पहले नंबर पर नहीं आएँगे तो सरकार कैसे बनाएँगे। दुकान से घर जाते वक्त उसने तय किया कि फरीद भाई से जरूर पूछेगा, वो अच्छे से समझाएँगे। अल्लाह सलामत रखे फरीद भाई को, उन्होंने शुरू के दिनों में उसकी काफी मदद की थी। उन दिनों वो हलाल की दुकान पर काम करता था और फरीद भाई वहीं गोश्त खरीदने के लिए आते थे। एक दिन उन्होंने दुकान के मालिक से शिकायत की, क्या असलम मियाँ, पिछली बार किसी नौसिखिए ने मुर्गा काटा था क्या? मुँह में हड्डियों का चूरा आ रहा था। असलम ने उनसे माफी मांगते हुए कहा, फिर कभी ऐसा नहीं होगा जी, ये नया बंदा आया है मेहर आलम, अभी सीख रहा है, बेचारे को काम की जरूरत है इसलिए रखा है। अब से आपके लिए मैं ही बना के दूंगा, फिक्र न करें जनाब। भाई, कसाई का काम पेशा नहीं कि सीखने से आ जाए, हुनर है हुनर, फरीद भाई ने मजाक करते हुए कहा था। और मेहर आलम को याद है कि ठीक उसी वक्त उसने असलम भाई से पूछा था, कहें तो दुकान के पीछे काट दूं, मौसम भी खुला है आज। फरीद भाई ने कुछ और ही समझ लिया था, घबरा कर बोले, अरे अरे क्या करवा रहे हो असलम मियाँ, इस मुल्क में परमिशन नहीं है दुकानों पर बकरे हलाल करने की, किसी को पता चल गया तो। अरे नहीं जनाब, बकरे की बात नहीं कर रहा ये, मेरे बाल काटने की बात हो रही है। पेशे से नाई है, लाहौर में हज्जाम का ही काम करता था, आजकल हम सबके बाल काटता है, असलम ने कहा। और फरीद भाई ठहाका मारकर हंसे थे। अरे भाई डरा ही दिया तुमने। अच्छा बाल तो मेरे भी कटने वाले हो गए हैं। मेहर आलम की हिम्मत बढ़ी थी। काट दूं जी अभी? अरे नहीं भाई, यहाँ नहीं, तुम ऐसा करना घर आ जाना दोपहर बाद, नजदीक ही रहता हूँ। और वो अपना पता समझाकर चले गए। उस दिन मेहर आलम उनके घर गया था अपनी पुरानी सी वाहिद कैंची लेकर। तो बोले, ऐसी पुरानी कैंची देखकर तो कोई शरीफ आदमी बाल नहीं कटवाएगा तुमसे। मेहर आलम ने जब बताया कि किस तरह वो लाहौर में अपना सब कुछ गंवाकर चार कपड़ों में यहाँ पहुंचा है और अभी तो धंधा शुरू करने के लिए जेब में पैसे भी नहीं हैं, तो फरीद भाई ने अपने घर से एक बैग दिया और साथ में बीस पाउंड। कहा कि कुछ ज़रूरी चीज़ें खरीद कर इस बैग में रख लो, मैं और लोगों से भी मिलवा दूंगा, हो सकता है तुम्हारा छोटा मोटा धंधा चल निकले। फरीद भाई उसे पढ़े लिखे इंसान लगे।
हलाल गोश्त वाले असलम की तरह नहीं। पता चला इंडिया से हैं फरीद भाई, पर देर तक उससे Pakistan के हालात पर बात करते रहे। उस दिन के बाद से मेहर आलम ने उनके घर जाकर कई बार उनके बाल काटे। बड़े मिलनसार आदमी हैं फरीद भाई। हमेशा मेहर आलम से दोस्ताना लहजे में बात करते हैं। कहते हैं, यार, तुम घर आकर बाल काटते हो तो वतन और बचपन की यादें ताज़ा हो जाती हैं। London में ऐसा ऐश कितनों को नसीब होता है। हाँ, उनकी बीवी ज़रा अलग मिजाज की है, ज़्यादा बात नहीं करती उससे। एक बार मेहर आलम ने उनके बाल भी काटे। किसी तरह राजी हो गई थी, मगर बाद में बोली, मुझे तुम माफ़ करो भाई, तुम्हारे हाथों से कच्चे गोश्त की बू आती है, मैं नहीं कटवाऊंगी तुमसे। बू ना आती तो और क्या आता। छह दिन तो हलाल गोश्त की दुकान पर काम करता था और इतवार के दिन चार पांच घरों में जाकर बाल काटता। हालांकि दुकान पर काम करते वक्त अक्सर प्लास्टिक के दस्ताने पहनता था, मलमल कर हाथ भी धोता था, लेकिन बू शायद बस गई थी। ये तो किस्मत थी कि नवीन भाई से मुलाकात हो गई और उन्होंने अपने हेयर सैलून में रख लिया। अब तो फरीद भाई भी दुकान पर ही आते हैं। जब उसका वीज़ा ख़त्म हो गया था तो उन्होंने ही समझाया था कि ऐसे यहाँ रुकना ठीक नहीं है, किसी वकील से बात करो और पॉलिटिकल असाइलम की अर्जी दे दो। वकील ने कहा कि केस मजबूत तभी होगा जब ये कहोगे कि वापस जाने पर तुम्हारी जान को खतरा है। क्या कहता मेहर आलम कि किससे जान को खतरा है? सच्ची बात तो यह है कि वापस जाएगा तो बीवी बच्चों के भूखों मरने का खतरा है। सियासत में वो कभी पड़ा नहीं। वकील ने किसी तरह झूठा सच्चा केस बनाकर अर्जी डाल दी थी, पर कई साल वकीलों के चक्कर लगा लगा कर थक गया मेहर आलम। अर्जी और अपीलें रिजेक्ट होती गईं, पैसा खर्च हुआ सो अलग। एक बार किसी ने सलाह दी कि यहाँ की किसी लड़की के साथ निकाह कर लो तो तुम्हारा केस आसान हो जाएगा। हम्म, पैसा लगेगा, कोई लड़की मुफ्त में तो राजी होगी नहीं। कई रातों तक वो सोचता रहा। फिर एक दिन फरीद भाई के पास ही गया। यह बेवकूफ़ी मत करना मेहर आलम, होम ऑफिस वालों को पता है कि यहाँ बसने के लिए लोग इसी तरह की धोखाधड़ी करते हैं, तुम्हारा केस और उलझ जाएगा। अब मेहर आलम इस मुल्क में है भी और नहीं भी। अब वो भी गायब हो गया है, बिना वजूद के एक जिंदगी बसर कर रहा है। हाँ, एक फायदा है इसमें, जो कमाता है जेब में जाता है, कोई टैक्स नहीं। पर यह खौफ हमेशा बना रहता है कि किसी ने खबर कर दी तो पकड़ लिया जाएगा और उसे वापस भेज देंगे। पहले पहल वो बेवजह इस बात से भी डरता था कि कहीं बीमार पड़ गया और किसी अस्पताल में जाना पड़ा तो सारी पोल खुल जाएगी, इसलिए अपनी सेहत का पूरा ख्याल रखता। किसी झगड़े में कभी पड़ा नहीं, बस अपने काम से काम रखता है। शुक्र है अल्लाह मियाँ का कि आज तक किसी ने उसकी शिकायत नहीं की। उसके जैसे और भी तो हैं बहुत से। ये ग्यारहवां साल है उसका।
अपनी फैमिली को देखे हुए इतना लंबा अरसा गुजर गया। एक अदद बीवी और चार छोटे छोटे बच्चे छोड़ के आया था, इस उम्मीद पर कि सेटल होने के बाद उन्हें भी बुला लेगा। लेकिन कैसे बुलाए? बुलाने की बात तो दूर, वो तो उन्हें मिलने के लिए जा भी नहीं सकता। अगर एक बार गया तो फिर वापस नहीं आ सकता। पैसे हर महीने पाबंदी से भेजता है और माशाअल्लाह घर बार ठीक चल रहा है। लेकिन पिछले महीने ही सकीना ने फ़ोन पर बताया था कि बड़ा लड़का पप्पू, जो अब सोलह सत्रह साल का हो गया है, गलत सोहबत में पड़कर चोरी चकारी के केस में फंस गया था। बड़ी मुश्किल से छूटा। उस दिन से वो रोज़ाना नमाज के बाद यही दुआ करता है, ए मेरे अल्लाह, पप्पू का मुस्तकबिल बना, उसे नेक राह पर चला, ख़राब सोहबत से दूर रख, पढ़ने लिखने में उसका जी लगा, माँ बाप की इज्जत करे, ख़ानदान का नाम रोशन करे। आमीन सुम्मा आमीन। अगर नवीन भाई की बात सच है कि लिबरल डेमोक्रेट पार्टी सरकार में आ गई तो उसे घर के एक आदमी को बुलाने की इजाज़त होगी, तब पप्पू को बुला लेगा। उसकी भी ज़िंदगी बन जाएगी जैसे मेहर आलम की बन गई। और क्या क्या था वो यहाँ आने से पहले? सिर्फ एक नाई ही तो। थोड़ी बहुत उर्दू पढ़नी आती थी बस। अब बहुत न सही, थोड़ी सी अंग्रेज़ी भी समझ में आने लगी है। चार इज्जतदार लोग उसके साथ इज्जत से पेश आते हैं। वैसे कार चलानी उसे पहले से आती थी, पर यहाँ का ड्राइविंग लाइसेंस पाने के लिए बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं। पहले यहाँ कार चलाने के लेसन लिए, दस पाउंड जाता था हर लेसन का। फिर उर्दू में थ्योरी का टेस्ट दिया और पास हो गया। कार चलाने का टेस्ट भी वो एक ही बार में पास कर गया, जबकि रमेश तीन बार फेल होने के बाद जाकर पास हुआ। आज मेहर आलम के पास UK का ड्राइविंग लाइसेंस है। कभी कभी जुनैद भाई की मिनी कैब कंपनी के लिए रात को टैक्सी चलाने का काम भी कर लेता है। कुछ एक्स्ट्रा कमाई हो जाती है। लाहौर में जितनी मेहनत करता था उसका क्या सिला मिलता था? जो कमाता कम ही पड़ता। फिर कभी ये सोचने की फुर्सत नहीं मिली कि उसकी अपनी भी कोई ज़रूरत हो सकती है। बेशक मेहनत यहाँ आकर दुगुनी करनी पड़ी, मगर आज उसे इस बात की शिकायत नहीं कि मेहनत का सिला नहीं मिला। ग्यारह सालों में कितना बदल गया है मेहर आलम। जब यहाँ आया था तो शुरू शुरू में तीन लड़कों के साथ दो कमरों के छोटे से फ्लैट में रहता था। इतनी घिचपिच रहती कि उसका सांस लेना मुश्किल हो जाता। नमाज पढ़ने के लिए कमरे का साफ कोना ढूंढना मुमकिन नहीं था। बाकी तीनों लड़कों का रहन सहन बहुत गंदा था। रात में खाए भुने मुर्गे की चुसी हुई हड्डियां सुबह तक प्लास्टिक की प्लेटों में सड़ती रहती। बूचड़ खाना लगता था उसे ये फ्लैट, बहुत बुरा लगता।
बार बार यही ख्याल आता कि विलायत आकर भी अगर ऐसे ही रहना पड़े तो लानत है। शायद इसकी एक वजह ये थी कि वो फरीद भाई का साफ सुथरा घर देख चुका था। पाँच साल किसी तरह गुजारे उसने उस जगह। क्या करता, अलग रहने में पैसे बहुत खर्च हो जाते। फिर जब उसकी कमाई ठीक ठाक होने लगी तो उसने अपने लिए अलग कमरा ढूंढना शुरू कर दिया। एक दिन पता चला कि जिस तरफ मिठाई की दुकान है उसी लाइन में आगे जाकर एक दुकान के ऊपर वाला फ्लैट खाली है। वो नवीन भाई के साथ देखने गया। छोटी सी बैठक, दो छोटे छोटे बेडरूम, किचन और बाथरूम। हालत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, पर अपने आधे कमरे के मुकाबले वो फ्लैट उसे जन्नत जैसा लगा। किराया था 400 पाउंड महीना। इतना किराया देगा तो खाएगा क्या, घर क्या भेजेगा? फ्लैट पर उसका दिल आ गया था। नवीन भाई ने समझाया, इतना सस्ता फिर नहीं मिलेगा, तुम किसी और को किराएदार रख लो, तुम्हें तो एक ही बेडरूम चाहिए, दूसरा वैसे भी खाली पड़ा रहेगा। मेहर आलम को बात जंची, लेकिन फिक्र इस बात की थी कि कहीं कोई ऐसा ना आ जाए जो सफाई पसंद ना हो। मगर पहली फिक्र तो यह थी कि किराएदार मिलेगा कैसे। नवीन भाई ने ही आइडिया दिया, मेरी दुकान की खिड़की में या न्यूज़ एजेंट की दुकान में पर्ची पर लिखकर लगा दे कि किसी को कमरा चाहिए तो इस टेलीफोन पर कांटेक्ट करे। तब तक मेहर आलम के पास एक सेकंड हैंड मोबाइल फ़ोन आ गया था। कई दिनों तक किसी का फ़ोन नहीं आया। फ्लैट वो एक महीने का एडवांस देकर किराए पर ले चुका था। फिर एक दिन जब जुम्मे की नमाज के बाद लौट रहा था तो फ़ोन बजा। किसी लड़की की आवाज़ थी, गुजराती में बोल रही थी। मेहर आलम ने अपनी टूटी फूटी इंग्लिश में कहा, नो नो गुजराती। वो अंग्रेजी में शुरू हो गई। मेहर आलम की उलझन और बढ़ गई। अंग्रेजी के दस बारह अल्फाज वो समझने लगा था, लेकिन पूरे पूरे जुमले समझना उसके बस की बात नहीं थी। उसने झल्ला कर कहा, टाक उर्दू प्लीज। तब जाकर बात समझ में आई। लड़की को किराए पर कमरा चाहिए। उसने बताया कि बड़ी मुसीबत में है, उसके घर वाले ने उसे यहाँ लाकर छोड़ दिया है और ससुराल वाले भी उसे रखने को तैयार नहीं हैं। उसके पास रहने का कोई ठिकाना नहीं है। पर मेहर आलम को दो बातों की फिक्र हुई। पहली तो यही कि पता नहीं किराया कैसे देगी, दूसरी ये कि औरत साथ है। लड़की ने बताया कि वो वेम्बली में एक दुकान पर काम करती है, किराया हर महीने पाबंदी से देगी। फिर भी मेहर आलम के दिल में खटका लगा रहा। इतने दिनों से औरत का ख्याल भी उसे नहीं आया। बस अपनी लाइफ बनाने की धुन लगी रही ताकि लाहौर में अपने बीवी बच्चों की जिंदगी संवार सके। अब एक औरत के साथ एक ही छत के नीचे रहने से कोई मुसीबत न उठ खड़ी हो। पता नहीं कौन है, क्या चक्कर है इसका, और फिर हिंदू है।
नवीन भाई की बात और है, मगर उसे अच्छी तरह पता है कि यहाँ के बाकी हिंदू कैसे सोचते हैं। नवीन भाई की दुकान पर अक्सर मुसलमान कौम और Pakistan को गालियाँ दी जाती हैं और वो चुपचाप खून के घूंट पीकर रह जाता है। उसे याद है जब यहाँ अंडरग्राउंड में बम फटे थे तो आए दिन कोई न कोई मुसलमानों की ऐसी तैसी करता था। एक बार तो हद ही हो गई जब रमेश और विनोद भी चेतन पटेल की हाँ में हाँ मिलाने लगे। चेतन पटेल बोला था, मैं तो कहता हूँ सारे मुसलमानों को इस देश से बाहर निकाल देना चाहिए, पाकिस्तानियों को तो सबसे पहले। हिंदुओं का नाम सुना है कभी बम हमलों में? कभी नहीं। मुसलमान जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं। इस पर रमेश ने कहा, ठीक कह रहे हैं चेतन भाई, हिंदू बेचारा मेहनत करता है। जितने पॉलिटिकल असाइलम वाले मुफ्तखोर हैं यहाँ, उनमें नब्बे फीसदी मुसलमान हैं। और विनोद ने कनखियों से मेहर आलम को देखते हुए कहा था, मुसलमान अगर हिंदू का भेस बदलकर भी आ जाए तब भी उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। मेहर आलम का मन हुआ था कि कोई जवाब दे, कम से कम इतना तो कह दे कि न सारे मुसलमान दहशतगर्द हैं और न ही सारे दहशतगर्द Pakistani. चलो ये भी ना कहे, पर इतना तो कह दे कि वो मुफ्तखोर नहीं है। जब उसने पॉलिटिकल असाइलम की अर्जी डाली थी तो शायद वो वाहिद शख्स रहा होगा जिसने खाने के कूपन लेने से इनकार कर दिया, जिसका कि वो हकदार था, सिर्फ इसलिए कि बिना मेहनत की कमाई उसे हराम लगती है। पर इससे पहले कि मेहर आलम कुछ कह पाता, नवीन भाई आ गए थे। नवीन भाई के सामने मजाल है कि रमेश या विनोद कोई ऐसी वैसी बात करें। नवीन भाई ने उन दोनों को मेहर आलम की असलियत बता रखी है, पर साथ ही ये भी कह दिया कि खबरदार, कभी किसी क्लाइंट के सामने मुंह मत खोलना। नवीन भाई तो उसे कई हिंदू घरों के लड़कों के मुंडन पर भी लेकर जाते हैं, जहां मेहर आलम को अच्छा पैसा मिलता है, साथ में नए कपड़े। एक बार रात स्वामी नारायण मंदिर भी ले गए, बोले पंडितों के बाल काटने हैं। मेहर आलम डर गया था, पर नवीन भाई किसी को पता चल गया तो ऐतराज कर सकता है, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, तेरा नाम है मेहरचंद, बस मुंह मत खोलना वहां। और हाँ, पंडितों के बाल काटने वाली बात किसी को बताने की भी नहीं है, समझा? ये सब नवीन भाई की बदौलत है। इसलिए जब नवीन भाई ने समझाया कि बेचारी मुसीबत में लगती है, उसे सिर छिपाने को जगह दोगे तो नेकी का काम करोगे, तो मेहर आलम ने सोचा वो भी तो लोगों की नेक नीयत की वजह से आज तक यहाँ टिका हुआ है, उसका फर्ज बनता है कि सवाब का काम करे। जिस दिन नंदिनी उसके फ्लैट में किराएदार बनकर आई, उस दिन मेहर आलम को लगा था कि इस मुल्क में उसका स्टेटस भी मकान मालिक का हो गया है। मेहर आलम को ये बात अच्छी लगी कि लड़की सफाई पसंद है, घर चकाचक रखती है। शुरू के कई महीनों तक दोनों में ज्यादा बात नहीं होती थी, पर धीरे धीरे दोस्ती सी होने लगी।
और अब बात ही कुछ और है। नंदिनी को उसने नाम दिया नैन। पता नहीं क्यों पूरा नाम लेना उसे मुश्किल लगता था। जबान हकलाने सी लगती है। नैन ने एक दिन बताया कि नैन का मतलब है आंखें। तब तो ठीक ही नाम दिया उसने, क्योंकि नैन के चेहरे पर सबसे खास हैं उसकी बड़ी बड़ी आंखें। पर नैन ने कभी खुलकर ये नहीं बताया कि उसके घरवाले ने उसे क्यों छोड़ दिया, क्या हुआ उसके साथ। एक दो बार मेहर आलम ने जिक्र छेड़ा तो वो टाल गई। बस इतना कहा कि उसके बारे में बात करके तकलीफ होगी, छोड़ दो। उसके फ्लैट में जाने की सीढ़ियां दुकान के पीछे से हैं। वहां कार पार्क भी है, लेकिन दुकानों के पिछवाड़े, आसपास की दुकानों के तेल के खाली कनस्तरों और गत्ते के डिब्बों का ढेर लगा रहता है। हर बार पांव रखने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है। फ्लैट की पहली सीढ़ी पर पांव रखते ही उसे ख्याल आया कि नैन के लिए जलेबी ले ले, उसे पसंद है। मीठे के साथ अच्छी खबर सुनाएगा। वापस बाजार की तरफ आया। मिठाई वाले के यहाँ वीकेंड पर लाइनें लगी रहती हैं, क्योंकि उस दिन वो खास जलेबी बनाता है। दूर दूर से लोग जलेबी और ठोकला खरीदने आते हैं। ढाई सौ ग्राम जलेबी लेते हुए उसे याद आया कि किचन के नल की बात याद दिला दे जो हफ्ते भर से टपक रहा है। जिस फ्लैट में वो रहता है वो फ्लैट मिठाई वाले का है। कमबख्त के पास पता नहीं कितने मकान और दुकानें हैं। अल्लाह जैसे देता है दोनों हाथों से देता है। भाईजान वो नल, उसने जलेबी के पैसे देते हुए कहा। हाँ हाँ याद है। मेहर आलम ने भी उस वक्त कुछ और कहना ठीक नहीं समझा, क्योंकि दुकान में भीड़ काफी थी। ढोकला भी लेते जाओ, ताज़ा बना है, पटेल ने हाँक लगाई। नहीं भाईजान, आज बस जलेबी ही सही। नैन से मिलने के पहले उसे पता भी नहीं था कि ढोकला किस चीज़ का नाम है। जब पहली बार उसने बनाया था तो मेहर आलम काफी देर तक मुंह में रखने से डरता रहा। जब नैन ने इसरार किया तो उसने खा लिया, बुरा नहीं लगा। शुरू शुरू में वो अपने लिए खुद ही कुछ बना लेता था या कबाब वाले के यहाँ जाकर खा आता। पर एक दिन नैन ने कहा, शाम का खाना घर में खाया करो, मैं पकाती तो हूँ, लेकिन लेकिन वेकिन कुछ नहीं, मैं मांस मच्छी नहीं बना सकती, पर तुम्हारा जब खाने का मन हो बना लिया करना। मेहर आलम ने हामी भर दी। पहले उसने सोचा था कि दाल सब्जी ज्यादा दिन खाकर ऊब जाएगा, लेकिन नैन तरह तरह की चीजें बनाती है और उसके हाथ में जायका है। अब उसे ऐसा चस्का लगा है कि कई कई दिन गोश्त का ख्याल ही नहीं आता। सोचकर हंसी भी आती है कहीं गोश्त खाना भूल ही न जाए, इसलिए बीच बीच में लाहौर कबाब हाउस चला जाता है।
कभी कभी घर में भी बना लेता है, पर नैन का लिहाज करके ज़्यादा नहीं। अब कई सालों से रात का खाना दोनों साथ खाते हैं। खाना खाकर कभी कभी दोनों डीवीडी पर कोई हिंदी फ़िल्म देखते हैं। नैन को बहुत शौक है। नवीन भाई की दुकान में नई से नई फ़िल्मों के डीवीडी रहते हैं। मेहर आलम ने Pakistan में शायद ही कभी कोई हिंदी फ़िल्म देखी हो। हालाँकि मिलती सब थीं, पर यहाँ आने के बाद से शायद ही कोई फ़िल्म छूटी हो। उसके बाद नैन अपने कमरे में चली जाती है। वो भी अपने कमरे में आ जाता है। उसूल यही है। आगे की पहल नैन की तरफ़ से ही होती है। उसे आज भी चार साल पहले की वो रात याद है, जब अचानक नैन उसके कमरे में आई थी। कुछ देर दरवाजे पर बुत की तरह खड़ी रही। मेहर आलम ने पूछा, क्या बात है? नींद नहीं आ रही? आज मैं तुम्हारे पास आ जाऊँ? मेहर आलम का दिल ये सुनकर बुरी तरह धड़का था। अल्लाह मियाँ, ये कैसा इम्तिहान है? ऐसा नहीं कि नैन उसे अच्छी नहीं लगती या नैन को देखकर उसके दिल में बुरे ख्याल ना आए हों, लेकिन उस वक्त उससे कुछ कहते नहीं बना था। बस चुपचाप बिस्तर पर एक तरफ़ सरक गया और वो आकर उसके पास लेट गई। उस रात कई सालों के बाद औरत के जिस्म की गर्मी उसने महसूस की। उसे बड़ी हैरानी हुई थी जब अगला कदम भी नैन ने उठाया। नैन ने पहले अपने कपड़े उतारे, फिर मेहर आलम के, और उसके बाद जो हुआ वो कुछ इस तरह हुआ जैसे ये तो होना ही था। सुबह फजर की नमाज़ के वक्त उसकी आँख खुली तो देखा नैन उसकी बगल में नहीं थी। शायद रात में कोई ख्वाब देखा था, लेकिन ख्वाब नहीं था। नाश्ता बनाते वक्त वो बोली थी, मुझे तुम ऐसी वैसी औरत मत समझना। जवाब में मेहर आलम ने उसे गले लगा लिया था। शायद ज़िंदगी में पहली बार उसने किसी औरत को यूँ गले लगाया था। लाहौर में अपनी बीवी के साथ उसका रिश्ता सिर्फ़ बिस्तर का था, जिसका नतीजा था वो चार बच्चे। औरत को सिर्फ़ गले लगाकर भी कितना सुकून मिलता है, ये मेहर आलम ने पहली बार जाना। उस रात के बाद से नैन कई बार उसके कमरे में आई, पर हमेशा सुबह होने से पहले अपने कमरे में चली जाती है। मेहर आलम चाहकर भी कभी ये नहीं पूछ पाया कि वो ऐसा क्यों करती है, और ना ही वो अपनी तरफ़ से पहल करने की हिम्मत जुटा पाता है। उसे लगता है कि अगर उसने पहल की या नैन से कुछ पूछ लिया तो शायद उन चंद रातों का तिलिस्म टूट जाएगा, इसलिए वो सिर्फ़ इंतज़ार करता है। घर का दरवाज़ा खोला तो देखा दरवाजे के पास कई कागज़ जमा थे। आजकल अलग अलग पार्टियों वाले अपने पर्चे डाल जाते हैं। उसने उन्हें इकट्ठा किया और एक तरफ़ रख दिया। दिल में खटका सा हुआ कि कहीं ऐसा तो नहीं कि नैन अभी आई ही ना हो, वरना ये कागज़ यूँ ना दरवाजे पर पड़े होते। पर किचन से आती आवाज़ों ने बताया कि नैन रात के खाने की तैयारी कर रही है। उसने किचन में झांका तो बोली, अभी बना नहीं है, तुम नहा लो तब तक।
मेहर आलम रोज शाम को नहाता है। दिन भर लोगों के बाल काटने के बाद उसे गर्म पानी के नीचे खड़े होकर नहाना ज़रूरी लगता है। पता नहीं किस किस के बाल जिस्म पर चिपके हों। वो शावर के नीचे खड़ा हो गया। अपने पेट पर नज़र पड़ी तो शर्मिंदा सा हो गया, फिर बढ़ने लगा है। एक अरसे से वो कुछ ज़्यादा ही बियर पीने लगा था। अब बीच बीच में रेड वाइन पी लेता है। सुना है दिल के लिए अच्छी होती है। पिछले साल हफ़्ते भर में चार बार जिम जाता था। नैन ने ही टोका था पहले। तुम्हारा पेट बढ़ने लगा है, जिम जाया करो। और वो जाने लगा। बाकायदा मेंबरशिप ले ली फिटनेस सेंटर की। महीने भर में एकदम फिट हो गया। तब नैन ने मुस्कुराकर कहा था, देखो कितने यंग लग रहे हो। यंग? वो हंसा था। पैंतालीस का हो गया हूँ। अजीब रिश्ता बन गया है उसका नैन के साथ। पाँच साल तो हो गए उन्हें एक साथ रहते। किराया आज भी वो टाइम पर देती है और मेहर आलम को शर्म सी आने लगी है उससे किराया लेते हुए। इसलिए नैन हर महीने की पहली तारीख को पैसे उसके कमरे में मेज पर रख देती है। एक दिन मेहर आलम ने कहा कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो बोली, तुम भी तो हर महीने मुझे खाने पीने का सामान लाने के लिए पैसे देते हो। ये मेरा कंट्रीब्यूशन है किराए में। ऐसा सोच लो कि हम मिलजुल कर घर चला रहे हैं। घर तो वाकई मिलजुल कर चला रहे हैं दोस्तों की तरह। पर क्या यही सिर्फ़ दोस्ती है? नहा कर निकला तो नैन ने कहा, बस दस मिनट और। क्या बताऊँ आज लौटने में देर हो गई। मैं कुछ करा दूँ? मेहर आलम ने पूछा। हालाँकि वो जानता है उसका काम खाने के बाद बर्तन धोने का है। नहीं नहीं, तुम तब तक नमाज़ पढ़ लो, मैं बुला लूँगी। जलेबी लाया हूँ, देख ली है, नैन ने मुस्कुराकर कहा। मेहर आलम ने मगरिब की नमाज़ अदा की और फिर बैठक में आकर बैठ गया। उसने एक रेड वाइन की बोतल निकाली और बड़े से गिलास में डाली। उसे पता है नैन देखेगी तो कहेगी, ये बियर का ग्लास है, इसमें वाइन नहीं पी जाती। लेकिन मेहर आलम को वाइन के छोटे गिलास में मज़ा ही नहीं आता। गुनाह करना है तो जरा हिम्मत से करो। वाइन का एक लंबा घूंट हलक में उतारा। उसने एक बार फिर फरीद भाई का फ़ोन मिलाया, पर घंटी बजती रही। जिस सोफे पर वो बैठा है, वो फरीद भाई के घर से आया है। मकान मालिक ने तो बस एक टूटी हुई कुर्सी दी थी। फरीद भाई ने जब नया सोफा खरीदा तो अपना पुराना वाला उसे दे दिया। तब से ये कमरा बैठक जैसा लगने लगा है। जब नैन इस फ्लैट में रहने आई थी तो दीवारों का रंग बड़ा मटमैला हो रहा था। कुछ महीनों के बाद उसने सुझाया था, क्यों ना हम खुद ही पेंट कर ले, बहुत से लोग करते हैं। पेंट करने का सारा सामान स्टोर में मिलता है। तो वो उसके साथ जाकर पेंट के डिब्बे और ब्रश खरीद लाया था। दोनों ने मिलकर सारे घर की पुताई कर दी।
ये काम इतना आसान होगा उसे अंदाज़ा ही नहीं था। तब से फ्लैट बड़ा साफ सुथरा लगता है। उसे काम के बाद लौटना अच्छा लगता है यहाँ। उसे नैन के पास लौटना अच्छा लगता है। चलो खाना खा लो, नैन ने आकर कहा तो वो अपने ख्यालों की दुनिया से बाहर आया। किचन की छोटी सी मेज़ पर खाना लग चुका है, जो उसने एक सेकंड हैंड फर्नीचर की दुकान से ली थी। निवाला मुंह में रखने के बाद मेहर आलम ने तारीफ की। उसे पता है अगर कुछ नहीं कहेगा तो नैन को बुरा लगेगा। कुछ तो कहा करो, अच्छा या बुरा, वो कहती है, पर बुरा तो वो कह नहीं सकता। आज नवीन भाई कह रहे थे कि हमारे जैसे लोग अब जल्दी ही लीगल हो जाएंगे। खाना खाते हुए मेहर आलम ने कहा। अच्छा, वो कैसे? लिबरल डेमोक्रेट पार्टी कहती है, पर वो सरकार में आएगी तब तो कुछ करेगी ना। देखना ज़रूर आएगी, मैंने अल्लाह मियाँ से दुआ मांगी है, तब तो ज़रूर आएगी। अच्छा ये बताओ कि जब तुम्हारा स्टेटस लीगल हो जाएगा तो सबसे पहला काम क्या करोगे? नैन ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें उसके चेहरे पर टिका दी। एक बार मुल्क का चक्कर लगाऊंगा, ग्यारह साल हो गए फैमिली को देखे हुए। उसके बाद क्या करोगे? पप्पू को यहाँ बुला लूंगा। और उसके बाद? उसके बाद अभी सोचा नहीं। तुम बताओ, तुम क्या करोगी? वो कुछ नहीं बोली, सिर्फ उसे देखती रही। वाह, मुझसे तो पूछ लिया और अपनी बारी गोल कर गई। बताओ ना। मेहर आलम ने शिकायत और इसरार एक साथ किए। आगे के बारे में कभी सोचा नहीं मैंने, लेकिन मेहर आलम को लगा वो कुछ सोच रही है, मगर क्या? कितना कम जानता है वो नैन को, जबकि नैन शायद मेहर आलम की जिंदगी का हर हर्फ पढ़ चुकी है। उसके बाद दोनों ने चुपचाप खाना खत्म किया। मैं नहाने जा रही हूँ, सुबह टाइम नहीं मिला था, नैन ने कहा, और वो मेज से उठ गई। मेहर आलम ने प्लेटें और बर्तन साफ करके करीने से लगा दिए और अपने कमरे में आ गया। बिस्तर पर लेटकर नैन का इंतजार करने लगा। आएगी या नहीं? इस सवाल पर गौर करते करते कब मुस्तकबिल की तस्वीर बनाने लगा पता ही नहीं चला। अल्लाह के करम से एक बार यहाँ का परमानेंट वीज़ा मिल जाए तो ज़िंदगी बदल जाएगी। पप्पू को यहाँ बुलाकर कोई अच्छा सा काम सिखा देगा, अंग्रेज़ी पढ़ा देगा और जब उसे यहाँ का Passport मिल जाएगा तो बाकी सबको भी बुला लेगा। सोचते सोचते आंख झपकने लगी तो अचानक मोबाइल फ़ोन के अलार्म ने याद दिलाया कि नमाज पढ़ने का वक्त हो गया है। वो उठा। बाथरूम खाली था, पर नैन के साबुन की महक अब भी वहां मौजूद थी। उसने वज़ू किया, अपने कमरे में आकर जा नमाज बिछाई और नमाज अदा करने बैठ गया। नमाज पढ़ते पढ़ते कमरे के अधखुले दरवाजे से उसे नैन की एक झलक मिली। उसने कनखियों से देखा, लगा जैसे वो कमरे में झांक रही है। एक लम्हे के लिए उसका दिल नमाज से हटा, तौबा की और फिर नमाज पढ़ने लगा। नमाज के बाद दुआ मांगी।
ए अल्लाह, सारी दुनिया की खैर कर। ए अल्लाह, आलम इस्लाम की खैर कर। ए मेरे मालिक, मेरी मुश्किलें आसान कर। ए रब्बे ज़ुलजलाल, मेरे गुनाहों को मुआफ़ कर। ए मेरे आका, मैं गुनाहगार बंदा हूँ, मुझ पर करम फरमा। ए मेरे अल्लाह, मेरी मदद कर, मेरी मुसीबतें दूर कर। ए मेरे अल्लाह, लिबरल डेमोक्रेट पार्टी की सरकार बना दे। आमीन, सुम्मा आमीन। मेहर आलम जब नमाज अदा करके उठा तो देखा नैन कमरे के दरवाजे पर एक बारीक सी नाइटी पहने खड़ी है। बाहर से छन कर आती हल्की रोशनी में नाइटी से झांकती उसके जिस्म की लकीरों और गोलाइयों में मेहर आलम की नज़रें उलझ कर रह गईं। नैन धीरे धीरे कदम बढ़ाती हुई उसके बिस्तर पर आकर लेट गई और अपना सिर एक बाह पर टिकाकर मेहर आलम को सवालिया नज़रों से देखने लगी, जैसे पूछ रही हो, क्या मांगा? पर मेहर आलम की नज़रें बारीक सी रेशमी नाइटी में से झांकते उसके जिस्म में आज कुछ जवाब पढ़ने की कोशिश कर रही थीं। इससे पहले उसने नैन को हमेशा अंधेरे में महसूस किया था। इतने सालों में पहली बार वो नैन को इस तरह देख रहा था। दरवाज़ा अब भी आधा खुला था और बाहर से आती रोशनी एक दूधिया सड़क की तरह उसके बिस्तर पर बिछ गई थी। उस रात रोशनी की उस सड़क पर नैन के साथ चलते हुए मेहर आलम को लगा कि अल्लाह मियाँ ने उसके किसी नेक काम से खुश होकर खुद उसे बख्शीश दी है। सुबह जब फजर की नमाज के लिए मेहर आलम की आंख खुली तो देखा नैन उसकी बगल में सो रही है। इसका मतलब कल रात वो अपने कमरे में नहीं गई। नैन की एक बाह उसकी गर्दन से लिपटी है। उसके कुछ बाल माथे पर बिखरे हैं। उसने नैन के चेहरे को देखा। सुबह की हल्की रोशनी में कितनी मासूम लग रही है। नैन के साथ एक ही कमरे में, एक ही बिस्तर में यूं नींद से जगने का ये पहला तजुर्बा था मेहर आलम के लिए, जो उसे बड़ा सुकून दे रहा था। अचानक मेहर आलम के दिल में ख्याल आया कि अगर पप्पू यहाँ आ गया तो सब कुछ बदल जाएगा। उसकी जिंदगी जैसी चल रही है वैसी नहीं रहेगी और इस पल वो नहीं चाहता कि उसके आसपास का एक जर्रा भी बदले। वो हिलना तक नहीं चाहता कि कहीं ये लम्हा पानी में पड़ते अक्स की तरह हिलकर गायब ना हो जाए। उसने बस लेटे लेटे दुआ में हाथ उठाए, अल्लाह मियाँ, लिबरल डेमोक्रेट जीतें या हारें, सरकार में आए चाहे ना आए, मुझे लीगल स्टेटस मिले या ना मिले, मैं तेरे रहमो करम से जैसा हूँ बहुत खुश हूँ। ए मेरे अल्लाह, मुझ गुनाहगार बंदे पर ये करम फरमाता रहे। आमीन सुम्मा आमीन।
Labour and the Conservatives step up their attacks as polls suggest support for the Liberal Democrats continues to surge.
Meherchand Ki Dua. Cine Ink podcast की सीरीज Britain में Hindi Kahani के तहत अभी आप मेरी यानी Achala Sharma की ये कहानी सुन रहे थे। ये कहानी यूं तो कई जगह प्रकाशित और संकलित है, लेकिन अभी तक मेरे अपने किसी कहानी संग्रह में नहीं आई। वैसे अब तक मेरे तीन कहानी संग्रह छप चुके हैं, Bardasht Bahar, Sookha Hua Samudra और Madhyanatar. बीबीसी में काम करते हुए मैंने बहुत से radio नाटक लिखे, जिनमें से कुछ नाटक Passport और Jaren नाम से दो पुस्तकों में संकलित हैं, जो राजकमल प्रकाशन ने छापी थी। इस सीरीज में आपका परिचय Britain में बसे Hindi के कई बहुचर्चित कहानीकारों से होगा। तो अगली कड़ी का इंतजार कीजिए। फिलहाल Achala Sharma को इजाजत दीजिए। नमस्कार।
cineink.com। ये थी cineink पॉडकास्ट की प्रस्तुति। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो हमें विश्वास है कि आप वास्तव में गंभीर किस्म के श्रोता हैं। तो बस Hindi और Urdu के सभी तरह के पॉडकास्ट सुनने के लिए आप शौक से cineink का दामन थाम लीजिए। हम पॉडकास्ट के तकरीबन सभी मशहूर प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और यूट्यूब पर भी। और अगर आप हमारे सभी radio और टेलीविज़न के प्रोग्रामों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर आइए, cineink dot com, cineink dot com. आप हमें अपनी प्रतिक्रिया और राय भी लिख सकते हैं। Post at cineink dot com. Email I D note कर लीजिए, post at cineink dot com. Cine Ink podcast, Hindi और Urdu के प्रोग्रामों का मशहूर मंच।